नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Professional repair चैनल, मैं आपका अपना दोस्त संजय। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसे कि दोस्तों ये एलजी का हमारे अट्ठाईस लीटर का कन्वेक्शन मॉडल का microwave है। सबसे पहले हमने इसके बॉक्स को कट कर दिया। बॉक्स को कट करते ही जो सबसे पहले आपको मिलने वाला है उसके टर्न टेबल ग्लास और टर्न टेबल रिंग, जो कि आप जो चीज़ को रखते हो आप इसके ऊपर रखते हो, जिसको ये चारों तरफ से रेगुलेट करता है, घूमता रहता है और उसके अंदर की चीज़ें पकती है। और ये microwave आप देखोगे तो बॉक्स के अंदर इस तरह से microwave रखा होगा। तो यहाँ से दो ऐसे पॉइंट्स होंगे जिसको हम लोग पकड़ के इस microwave को घुमा के microwave को इस बॉक्स से बाहर निकालेंगे। तो जैसे कि इसको भी हम लोग घुमा के यहाँ से ऐसे पकड़ के इस microwave को केयरफुली तरीके से इसको बाहर निकालेंगे, क्योंकि अंदर इसके अंदर भी काफ़ी एसेसरीज हैं। निकालने के बाद जो हमें इसके अंदर भी कुछ ऐसी चीज़ें मिलेंगी, जैसे आपको microwave के लिए, ग्रिल के लिए, प्लस कन्वेक्शन के लिए। तो जब भी हम लोग इसके ऊपर की टेपिंग को यहाँ से हटाएंगे और इसके डोर को ओपन करेंगे तो इसके अंदर हमें एक पूरा बॉक्स है, उसके अंदर बहुत सारी चीज़ें पैकिंग है। जैसे कि अभी हमने डोर को ओपन किया, डोर को ओपन करने के बाद अभी इसके अंदर जो हमें मिलने वाला है इस बॉक्स के अंदर, पहले तो हम लोग देखेंगे इसके अंदर ऐसा टर्न टेबल ग्लास जो रिंग हमें पहले मिल गई है, और उसके बाद जो इसके अंदर जो चीज़ें मिलेंगी, फर्स्ट आपको ये एक चिमटा मिलेगा, जो कि आपने आ, कुछ अगर आ, रोस्टर यूज़ किया है, पनीर टिक्का, ये सारी चीज़ें, तो उसको रिमूव करने के लिए ये हमारा चिमटे टाइप का ऐसा होता है कि जिससे आप करके इसको निकाल सकते हो। दूसरा, दो इसमें रैक आपको मिलती हैं, एक स्मॉल रैक रहेगी, एक स्मॉल रैक रहेगी, एक बड़ी रैक रहेगी और एक रोटिसरी रहेगी। जैसे कि आप देख रहे हो ये हमने चिमटा निकाला, ये दो रैक एक साथ ही हैं, क्योंकि इसमें एक छोटा नीचे करके रख सकते हैं उसके ऊपर, बाकी ये रोटिसरी और ये हमारा प्लेट्स है जिसमें आप पिज़्ज़ा या केक ये सारी चीज़ें रख सकते हैं। और ये जो है पोस्चराइज मिल्क के लिए ये बॉक्स रहता है, जिसके अंदर आप दूध भी बॉईल कर सकते हैं। एक लीटर से लेकर डेढ़ लीटर तक का दूध इसमें आप बॉईल कर सकते हैं। ये सारे आपको बर्तन जो है पर्टिकुलर मॉडल के हिसाब से आपको मिलते हैं, जिसमें आपको पोस्चराइज मिल्क का ऑप्शन रहेगा, उसमें आपको ये चीज़ें मिलेंगी। बाकी जिसमें कन्वेक्शन के लिए रोटिसरी रहेगी उसमें रोटिसरी के लिए ये आपको रोटिसरी का एक रोटिसरी मिलेगी और उसके लिए रिमूव करने के लिए आपको मिलेगा। बट अभी हम लोग इसको ले जाएंगे जहाँ पे इसका डेमोस्ट्रेशन करना है, चूँकि यहाँ पे पंद्रह एम्पियर का
मोड है, microwave है, ग्रिल है, कॉम्बी है, कन्वेक्शन है। बेसिकली जो है microwave किसी चीज़ को आपको कुकिंग आइटम के लिए आपको microwave यूज़ करना है, ग्रिल में आपको किसी चीज़ को क्रिस्पी करना है उसके लिए ग्रिल यूज़ होता है, और जो आपका कन्वेक्शन रहेगा वो चारों तरफ से आपको उसको रोस्ट करना है, तो उसके लिए हम लोग कन्वेक्शन यूज़ करते हैं। और इसमें जो कॉम्बी है, कॉम्बी में क्या करते हैं, हमें अंदर से पकाना है, ऊपर से अगर क्रिस्पी करना है तो microwave प्लस आपका ग्रिल रहेगा, और अंदर से पकाना है और चारों तरफ से आपको रोस्ट करना है तो microwave प्लस कन्वेक्शन रहेगा। सिलेक्ट करने के लिए जैसे यहाँ से हम लोग इसको रेगुलेट ऐसा करेंगे तो बाय डिफ़ॉल्ट microwave मोड पे जाएगा। जैसे आपको पानी गर्म करना है, खाना आपने फ्रिज में रखा है उसको आपको गर्म करना है, ये सब चीज़ के लिए आपको यहाँ से ऐसे घुमाना है और स्टार्ट कर देना है, तो आपका microwave स्टार्ट हो जाएगा। वन टाइम प्रेस करेंगे तो आपका स्टॉप हो जाएगा, सेकंड टाइम प्रेस करेंगे तो आपका कैंसिल हो जाएगा। ये तो आपका microwave हो गया।
दूसरा आपका ग्रिल होता है। ग्रिल यहाँ पे आपका लिखना है ग्रिल, यहाँ से जैसे आप प्रेस करेंगे आपका ग्रिल आ गया। ग्रिल आपको क्रिस्पी करने के लिए तो आपको जो चीज़ें हैं खोल के रख देना है, जो आपको दो रैक मिली हैं रैक के ऊपर, और ग्रिल के लिए आप ऐसे टाइम घुमा देंगे तो आपका ये ग्रिल लग जाएगा जी।
ये चार मिनट है ना? हाँ।
यहाँ से जैसे करेंगे वन टाइम आपका स्टॉप हो जा स्टार्ट हो जाएगा। वन टाइम ऐसे प्रेस करेंगे तो आपको स्टॉप हो जाएगा और खोल के देख सकते हैं कि आपकी चीज़ें हो गई हैं कि नहीं हो गई है। तो यहाँ से करेंगे तो आपका क्लियर हो जाएगा और इसको जैसे ही दबाएंगे आपका स्टार्ट हो जाएगा। ये ग्रिल के बाद आपका तीसरा आ जाता है कन्वेक्शन। microwave हो गया, ग्रिल हो गया, कन्वेक्शन में जैसे प्रेस करेंगे तो आपका कितनी डिग्री सेल्सियस में आपको ना पिज़्ज़ा, केक, पनीर टिक्का, ये सब आपका कन्वेक्शन में बनता है। तो यहाँ पे आपको normally one eighty degree Celsius one time आप जैसे प्रेस करेंगे तो ये यहाँ से स्टार्ट, तो आपका कंफर्म हो जाएगा वन एटी डिग्री सेल्सियस चाहिए। आपको कितना टाइम के लिए चाहिए यहाँ से आप रेगुलेट करके टाइम देंगे और यहाँ से अगर कुछ कम ज़्यादा करना है, कितना डिग्री में आपको वन एटी या कुछ हंड्रेड या कुछ ऐसा करना है, जितना डिग्री चाहिए उतना करके स्टार्ट करिए।
हम्म।
टाइम कितना चाहिए उसके बाद आपको वहाँ से स्टार्ट कर देना है। अगर आपको प्री हीट करना है तो प्री हीट के लिए यहाँ से आपने जैसे ले लिया आपने वन एटी डिग्री, ये बटन को कंटिन्यू टू टाइम आप करेंगे तो आपका प्री हीट पे चला जाएगा। अब जब ये टेम्परेचर अचीव हो जाएगा तभी आपको डोर ओपन करना है, चीज़ों को रख देना है, फिर वहीं से टाइम दे के आपको स्टार्ट कर देना है। वन टाइम वॉश होगा, सेकंड कैंसिल हो गया, आपका कन्वेक्शन हो गया। अभी आपका कॉम्बी में क्या है, कॉम्बी में आपका जैसे अंदर से पकाना भी है और ऊपर से क्रिस्पी करना है या ऊपर से रोस्ट करना है। तो यहाँ से जैसे हम लोग प्रेस करेंगे आपका ग्रिल आ गया, फिर अगेन करेंगे तो आपका कॉम्बी आ गया। कॉम्बी में जैसे आपका microwave प्लस कन्वेक्शन दोनों का सिंबल दिख रहा है। microwave चाहिए, सॉरी माइक्रो वो आपका कन्वेक्शन और ग्रिल चले दे रहा है, तो इसमें आपका microwave कॉमन रहेगा। microwave के साथ जैसे आपको कन्वेक्शन चाहिए तो जैसे आपने किया कन्वेक्शन कंफर्म हो गया। तो यहाँ से जैसे करेंगे कन्वेक्शन, फिर microwave, कितना टाइम चाहिए, फिर यहाँ से आपको स्टार्ट कर देना है। ये तो microwave कन्वेक्शन हो गया। दूसरा आपका रहेगा microwave प्लस ग्रिल, तो आपको यहाँ से ग्रिल प्रेस करना है, अगेन microwave, तो आपको कितना टाइम देना है यहाँ से आपको स्टार्ट कर देना है, स्टॉप। बाकी ऑटो रेसिपीज़ हैं, ये सब बुक पे लिखी हुई है, तो लमसम वन एटी रेसिपीज़ इस पर अपडेट है।
जैसे चावल वगैरह पकाना है वो कैसे करना होता है?
तो microwave में हो जाएगा आपका।
microwave करके पका।
हाँ, चार चार एक मिनट के अंदर फर्स्ट क्लास चावल आपके बन जाएंगे, ठीक है। बाकी ये सारी रेसिपीज़ हैं, जैसे लो कैलोरीज है, चारकोल है, तो ये सब चीज़ आपका हो जाएगा, ठीक। यहाँ से जैसे आप चारकोल, तो एक चारकोल वन, चारकोल टू, ऐसे रेसिपीज़ हैं, जो रेसिपीज़ आपको चाहिए जाके वहाँ से स्टार्ट कर देना है। उस पर पूरा डेटा आपका लिखा हुआ है, उसका मेथड कैसे आपको करना है, ठीक है सर।
अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। और चैनल पे नए हैं तो चैनल को मोस्टली सब्सक्राइब कर दीजिए। ऐसे आपको इन्फॉर्मेटिव वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल पे आप।